भारत और पाकिस्तान के बीच इस साल खेले जाने वाले एशिया कप को लेकर तनाव की स्थिति बनी हुई है। इस बड़े टूर्नामेंट की मेजबानी पाकिस्तान के हाथों में है और PCB अपने मुल्क में ही एशिया कप आयोजित करना चाहता है। मगर BCCI सचिव जय शाह साफ तौर पर इनकार कर चुके हैं कि एशिया कप का दौरा करने के लिए भारतीय टीम पाकिस्तान नहीं जाएगी। इसके साथ ही BCCI चाहता है कि इस बड़े टूर्नामेंट का आयोजन किसी न्यूट्रल वेन्यू पर होना चाहिए, लेकिन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड अभी भी एशिया कप को पाकिस्तान में ही होस्ट करने पर अड़ा हुआ है। अब इस मामले को लेकर पाकिस्तान के पूर्व कप्तान और दिग्गज ऑलराउंडर shahid afridi ने बड़ा बयान दिया है। दरअसल shahid afridi ने टीम इंडिया से asia cup 2023 में हिस्सा लेने के लिए पाकिस्तान आने की अपील की है। उन्होंने कहा कि अगर इंडियन टीम पाकिस्तान आती है तो हम लोग उन्हें सर आंखों पर रखेंगे। साथ ही अफरीदी ने भूतकाल की घटना को याद करते हुए कहा कि एक बार भारत दौरे पर आने से पहले पाकिस्तान टीम को धमकी मिली थी, लेकिन फिर भी पाकिस्तान की सरकार ने इसे जिम्मेदारी के रूप में लिया और हमारी टीम क्रिकेट खेलने के लिए भारत गई थी, इसलिए धमकियों से हमारे रिश्ते खराब नहीं होने चाहिए। इसके साथ ही 46 वर्षीय अफरीदी ने भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से भी दोनों देशों के बीच क्रिकेट होने की गुहार लगाई है। उन्होंने कहा, जहां तक पाकिस्तान में सुरक्षा का सवाल है तो हमारे यहाँ हाल ही में कई इंटरनेशनल टीमों ने दौरा किया है। हमें भी भारत में सुरक्षा का खतरा रहता है, लेकिन अगर दोनों देशों की सरकार से अनुमति मिलती है तो दौरा होगा। इसके बाद अफरीदी ने बड़े ही प्यार भरे और कुछ मजाकिया लहजे में भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से दरख्वास्त करते हुए कहा कि मोदी साहब क्रिकेट होने दें। दाएं हाथ के इस ऑलराउंडर का मानना है कि भारतीय टीम अगर पाकिस्तान आती है तो यह बहुत अच्छा होगा। यह क्रिकेट के रिश्तों में सुधार का एक बड़ा कदम होगा। यह युद्ध करने और झगड़ों की पीढ़ी नहीं है। हम चाहते हैं कि रिश्ते बेहतर हों। वहीं भारतीय खिलाड़ियों के साथ अपने मधुर संबंध को याद करते हुए अफरीदी ने बताया, हमने भारत के खिलाफ बहुत प्यार और स्नेह के साथ क्रिकेट खेला है। मुझे याद है जब हम भारत आए थे तो हमें शानदार प्रतिक्रिया मिली थी। अगर आपको 2005 की सीरीज याद हो, जब भारतीय टीम पाकिस्तान आई थी, उस दौरान हरभजन और युवराज शॉपिंग करने और रेस्टोरेंट जाते थे और कोई उनसे पैसे भी नहीं लेता था। यही दोनों देशों की खूबसूरती है। गौरतलब है कि भारत और पाकिस्तान के बीच क्रिकेट मैच को लेकर तनाव की स्थिति बनी हुई है। साल 2012 के बाद से दोनों ही देशों के बीच एक भी बायलेटरल सीरीज नहीं हुई है। हालांकि आईसीसी टूर्नामेंट और एशिया कप में दोनों मुल्कों की भिड़ंत देखने को मिलती है। भारतीय टीम ने आखिरी बार पाकिस्तान का दौरा साल 2008 में एशिया कप के लिए किया था। दोस्तों, इस मामले को लेकर आप लोगों की क्या प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। खबर पसंद आई तो इसे अधिक से अधिक शेयर जरूर करें और क्रिकेट से जुड़ी तमाम खबरें लगातार प्राप्त करने के लिए crictoday टीवी को अभी सब्सक्राइब करें। फिलहाल के लिए धन्यवाद।